हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज हम हमारे खरबूजे की पहली तुड़ाई करने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमें खरबूजे की तुड़ाई कब करनी चाहिए, उसको पहचानने के क्या-क्या निशान हैं और हमें इसको खाने के लिए कब तैयार करना चाहिए। यही सारी बातें मैं आज आपसे साझा करूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो पूरी जानकारी पाने के लिए जुड़े रहिएगा वीडियो के अंत तक। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, ये जो आप देख रहे हो ये मेरे खरबूजे के पौधे हैं, जिसे मैंने फरवरी 18 के करीब इसमें लगाया था और जिसकी वीडियो मैंने रखी थी जब मैंने इसको लगाया था। ये सारे खरबूजे मैंने ग्रो बैग में लगाए हैं, जो कि मेरे ये छोटे से नेट हाउस के अंदर है। हमने ये जो वाटरमेलन है यानी तरबूज है, इसको ज़मीन पर उगाया है और खरबूजे को वर्टिकल उगाया है। और आप भी इस तरह खरबूजे को वर्टिकल उगा के अच्छे से उत्पादन ले सकते हैं। अभी आप इसमें देखें, जब इसकी फ्लावरिंग हुई थी और पोलिनेशन करी थी, उसका भी वीडियो मैंने आपके लिए रखा था। और अभी इसके खरबूजे पक के तैयार होने का वक्त आ गया है। अभी खरबूजे को पका हुआ है कि नहीं, कब तोड़ना चाहिए, किस तरह पहचाने, तो सबसे पहले तो हमें उसका कलर देखना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हो कि ये खरबूजे का कलर अभी हल्का सा पीला होना शुरू हो गया है, तो अभी इसको हम तोड़ सकते हैं। पर यहाँ पे आप एक खरबूजा देखोगे, ये खरबूजा अभी हरा है, तो इसको अभी हम नहीं तोड़ेंगे, इस खरबूजे को हम तोड़ लेंगे। दूसरा, खरबूजा तोड़ने के बाद हमें तुरंत नहीं खाना है। हम इसको तोड़ने के बाद करीब 3 से 4 दिन रखेंगे, कम से कम 2 दिन रखेंगे, 48 घंटे, ताकि इसमें जो शुगर है यानी उसकी मिठास का प्रमाण है वो अच्छे से बढ़ जाएगा। एक और निशानी है जिससे आप पहचान सकते हो कि आपका खरबूजा तोड़ने के लिए तैयार है कि नहीं। जब आप खरबूजे को देखोगे, यदि उसका कलर नहीं आया है, पर ये खरबूजा जिस डाली पर लगा है उस वाला जो नर है ये, ये सूखना शुरू हो जाता है। जैसे कि ये हल्का हल्का ये सूखने शुरू हो गए हैं, तो ये भी एक निशानी है कि एक खरबूजा अभी हम तोड़ सकते हैं कि जो कि कम्प्लीटली नेचुरली पक जाएगा। तो इस तरह पहचान के हमें इन खरबूजों को टाइम से तोड़ लेना है। तोड़ते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि खरबूजों के हमें उसकी डंडी के साथ तोड़ना है। ऐसा करने से ये खरबूजा जल्दी खराब नहीं होगा और स्वाद में भी अच्छा रहेगा। तो आइए आप तोड़ते हैं हमारा खरबूजा। तो अभी हम इस खरबूजे को तोड़ लेते हैं। काटने के लिए हमने इस कटर का यूज़ किया है और आप देख सकते हैं कि हमने इसको डंडी के साथ काट लिया है। इसी तरह जितने भी और खरबूजे हमारे पके हुए हैं इसको भी हम तोड़ लेंगे।
एक और इधर है, तो इसको पूरी डंडी के साथ हम तोड़ रहे हैं इस तरह। तो ऐसा करने से ये खरबूजा ज़्यादा टाइम तक अच्छा रहेगा और बहुत अच्छी फ्लेवर डेवलप करेगा। तो आप भी इस तरह अपने घर के बगीचे में या अपने छत के बगीचे में खरबूजे गमले में उगा के खरबूजे का पूरे समर के गर्मियों के महीने में, खरबूजे का पूरी गर्मियों के महीने में आनंद ले सकते हैं। Happy growing.